नमस्कार, मैं हूं Suresh Chavhanke और आप देख रहे हैं बिंदास बोल। बिंदास में हम आपके सामने सीरीज लेकर आए हैं owaisi के नंगा नाच की, और owaisi के नंगा नाच में लगातार चौबीसवें दिन हम आपके सामने उसके भाषणों के विभिन्न पहलुओं पर, समाज पर होने वाले उसके परिणामों पर और समाज में आने वाले विभिन्न त्योहारों के बहाने विभिन्न दृष्टिकोण के साथ हम आपके सामने लगातार owaisi के नंगा नाच को लेकर आए हैं। आज रानी लक्ष्मीबाई, जो कि अठारह सौ सत्तावन की महानायिका थी, उसके उनके जन्मदिन के मौके पर हमने सोचा कि देश की ऐसी महिलाएं, ऐसी कन्याएं जो कि कविता क्षेत्र के द्वारा, अपनी प्रतिभा के द्वारा हिंदुस्तान को जगाने का काम करती हैं, क्यों ना हम उनको स्टूडियो में बुलाएं और owaisi के इस नंगा नाच के ऊपर श्री शक्ति का क्या कहना है हिंदुस्तान को समझाए। जब भी हिंदुस्तान सोया था, जब भी इसने आंखें बंद कर दी थी या इसके आंखें खुले होते हुए भी इसने देखना बंद किया था, तब यहाँ की मातृशक्ति ने ही हिंदुस्तान को जगाने का काम किया है, उसके शक्ति के वर्धन का काम किया है, उसके शक्ति को संजोए रखने का काम किया है। और 2014 के इस युग में जहां पर Bharat हिंदुस्तान दोबारा सोया हुआ दिख रहा है, ऐसे में रानी झांसी के जयंती के मौके पर क्यों ना नारी शक्ति के द्वारा ही हिंदुस्तान को जगाया जाए। तब भी बहुत आक्रमणकारी इस देश पर आए थे और उनके आक्रमणकारियों को Bharat के वीरों ने, सुपोतों ने जितना ललकारा था, उससे भी बड़े आवाज रणरागियों ने दी थी और उनमें महानायिका थी झांसी की रानी। और इसके उनके आज की इस जयंती के मौके पर हमारे साथ कुछ कवयित्री जुड़ी रहेगी और उनके साथ हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। अगर कोई कॉल करके भी अपने कविता को कहना चाहता है, लेकिन ध्यान रहे आज का महिला स्पेशल है, क्योंकि नाग आ, आज के कार्यक्रम में हम नारियों को समय देना चाहते हैं, तो कॉल करने वाली भी अगर नारियां हो तो ज़्यादा अच्छी रहेगी और वो अपने बात को रखे। हमेशा की तरह स्क्रीन पर चल रहे नंबरों पर कॉल करके आप अपनी बात को कह सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में तीन कवयित्री रहेगी, एक दो अभी आई है, एक थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ जाएगी। नफीसा खान, आपका स्वागत है। नफीसा जी अनेक मंचों पर अपनी बात को रखती है और आज भी owaisi जैसे दरिंदे को अपनी बात के द्वारा ललकारेगी। हमारे साथ राखी अग्रवाल जी रहेगी, कई कार्यक्रमों में इसके पहले भी आई है और कई मंचों पर भी आपने अपनी हुंकार भरी है। आज के कार्यक्रम में हम उन्हीं से शुरुआत करेंगे, लेकिन उसके पहले दिखाते हैं owaisi के नंगा नाच में उसका एक ऐसा भाषण जिसके ऊपर कवयित्री अपनी बात रखेगी। अर्थात महिलाओं का विषय है, इसने Bharat माता का, राम जी की माता का, तमाम नारी शक्तियों का अपमान किया है, दुर्गा का किया है, लेकिन हम आपको दिखाते हैं कि राम के माँ के बारे में क्या बोलता है।
में तीन मनाजिर है जहां के लोग बोलते हैं राम यहां पैदा हुए, राम यहां पैदा हुए, राम यहां पैदा हुए।
और फिर हरियाणा में कौशल्यापुरम है, वहां के लोग बोलते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी तहजीब है, रिवायत है कि एक औरत अपने पहले बच्चे को जन्म देने से पहले मैके को जाती है और मैके में जन्म देती है। हमारे पास भी अरे पहला बच्चा है आ जाओ बोल के घर में बुलाते हैं, है, है भाई है, एक हिंदुस्तानी तहजीब है, हिंदुस्तानी तहजीब है। इसी तरीके से हरियाणा कौशल्यापुरम के लोग बोलते हैं कि कौशल्या वहां की थी। कौन कौशल्या? राम की मां, दशरथ की बीवी। और वहां के लोग बोलते कि कौशल्या Hindu तहजीब के हिसाब से मैके को आई थी हरियाणा को, कौशल्यापुरम में, और राम वहां पैदा हुए। तीन पुजारियां बोल रहे हैं अयोध्या में, यहां यहां यहां। अरे आडवाणी, वाजपेयी, उमा भारती, मोदी, बता आखिर राम की मां कहां कहां गई, किधर जन्म दी?
तो डॉक्टर राखी, इसके इस दरिंदगी के बाद क्या कहेगी आपके कविताओं के शब्दों के साथ आप?
नमस्कार। सबसे पहले मैं झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को नमन करना चाहती हूँ आज उनकी जयंती पर, और बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ ईश्वर का कि उन्होंने उनकी वजह से आज मुझे कुछ बोलने का, नारी शक्ति को सामने प्रस्तुत करने का कुछ मौका मिला।
हम्म,
इस भयंकर वीडियो को देखने के बाद मुझे एक वाक्य याद आया।
हम्म,
जिस समय ये वीडियो दिखाई गई टीवी पर, तो मैं अपनी बेटी के साथ ये वीडियो देख रही थी। तो बच्चों ने इस पर एक छोटा सा सवाल किया जिससे मैं अपनी पंक्तियों के द्वारा आप लोगों के सामने रखना चाहूँगी।
हम्म,
क्या कहती है मेरी बेटी? माँ, माँ कौन है जो दशानन सम हा हा करके चिल्लाता है? माँ कौन है जो दशानन सम हा हा करके चिल्लाता है? है कौन जो कौशल्या माँ पर यूं उंगलियां उठाता है? माँ कौन है जो दशानन सम हा हा करके चिल्लाता है? और कौन है जो मेरी कौशल्या माँ पर यूं उंगलियां उठाता है? है कौन? जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारा देश Bharat है, सिर्फ हिंदुस्तान नहीं। Bharat जिसमें Hindu, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबका समन्वय है। अगर यहाँ महात्मा गांधी हैं तो मोहम्मद अली जिन्ना भी Bharat की शान है, Bharat की जान है। है कौन?
थे, हम्म, थे।
है सर, आज भी उनका वजूद है। महात्मा गांधी, मोहम्मद अली जिन्ना,
हाँ, खलनायक, खलनायक के तौर पर तो जिन्ना का Bharat में है।
हर कोई।
हम्म,
है कौन जो जिन्ना के, है कौन जो जिन्ना की बातों को दोहराता है, और है कौन, है कौन जो नारी शक्ति पर यूं सरेआम चिल्लाता है। है कौन जो जिन्ना की बातों को दोहराता है, और है कौन जो नारी शक्ति पर यूं सरेआम चिल्लाता है। माँ क्या इस पर रोक लगाने का हमको अधिकार नहीं? माँ, हम मीडिया सब लोग इसको दिखा रहे हैं, टीआरपी ले रहे हैं, लेकिन इस पर रोक क्यों नहीं लगाते? अरस्तु ने भी कहा है कि ज़रूरत से ज़्यादा स्वतंत्रता जंगली गधे की आवारागर्दी के समान है। और हम समाज में समाजशास्त्र को पढ़ाते आ रहे हैं, लेकिन हम क्यों इस पर रोक नहीं लगाते? माँ, क्या इस पर रोक लगाने का हमको अधिकार नहीं? ये मेरा स्वतंत्र Bharat है, गाली का व्यापार नहीं।
हम्म।
ये मेरा स्वतंत्र Bharat है, कोई गाली का बाजार नहीं। तो इस तरह की कुछ सोच बच्चों ने दी, और अगर इसके इस भाषण से बच्चे इतना प्रवोक हो सकते हैं तो कहाँ हमारी सरकार क्यों सोई है? मेरा मानना यह है कि कहीं ना कहीं इनमें और हमारे विभीषण में, Hindu धर्म में और इनमें बहुत समानता है। समानता कैसे? जैसे एक कहावत है, घर का भेदी लंका ढाए।
हम्म।
जिस तरह रामायण में हम सब ने देखा कि किस तरह से विभीषण ने, विभीषण की वजह से रावण का सब कुछ खत्म हुआ, घर का भेदी लंका ढाए, लेकिन वहाँ उनकी मानसिकता सात्विक थी। उसी तरह घर का भेदी लंका ढाए कि जिन मुसलमान भाइयों को हम अपने खून में बसा चुके हैं, जो मुसलमान भाई आज हमारे देश में रच बस गए हैं, जो आज़ादी के बाद भी Bharat को छोड़कर पाकिस्तान नहीं गए, इसी को अपना देश मान बैठे। इसके लिए कितने मुसलमान भाइयों ने Bharat के लिए अपनी कुर्बानियाँ दी। इस तरह के भाषण से, इस तरह की बातों से क्या दिखाना चाहते हैं समाज को कि यहाँ का नमक खाकर भी आज वो मुसलमान भाई यहाँ का भारतीय नहीं है, हिंदुस्तानी नहीं है, आज भी उसकी रगों में एक जहर है। क्यों? उनकी इस बात को ना तो हिंदुत्व स्वीकार कर सकता है और ना ही मुसलमान, क्योंकि जिस Hindu धर्म के खिलाफ बोल रहे हैं वो तो शर्मनाक है ही, लेकिन ये जिस अपने मुसलमान भाइयों के समर्थन में ये बात दिखाना चाह रहे हैं, उनको भी ये बात बिल्कुल मान्य नहीं है, क्योंकि उन्होंने इस देश के लिए जितना बलिदान दिया, आज़ादी के बाद भी हमारे देश में उनका रहना, इसको अपनी मातृभूमि मानना, इस बात को दर्शाता है कि घर का भेदी लंका ढाए, आप यहीं पर रहकर अपने ही भाइयों के लिए एक जहर घोल रहे हैं वातावरण में, ये दिखा रहे हैं कि आज भी भेद है दिलों में, जो कि मेरी नज़र में पूरी तरह से अतार्किक है।
हम्म।
जी।
कुछ कविता या कोई गीत आप इसके ऊपर?
हाँ जी, मैं नारी शक्ति के ऊपर कुछ लाइनें कहना चाहूँगी कि जिस तरह से इन्होंने माँ कौशल्या के लिए, और इन्होंने ही नहीं, हमारे समाज में औरतों को प्राय अबला नारी समझा जाता है, अबला समझा जाता है, खासकर इन महोदय के रेफरेंस में एक कहूँगी मैं गीत।
हम्म हम्म
हारी नहीं मैं नारी हूँ, हारी नहीं मैं नारी हूँ, बर्छी हूँ कटारी हूँ, हारी नहीं मैं नारी हूँ, बर्छी हूँ कटारी हूँ, मुझे पुरुषों से तुम हीन नहीं मानिए। हारी नहीं मैं नारी हूँ, बर्छी हूँ कटारी हूँ, मुझे पुरुषों से तुम हीन नहीं मानिए। कोमल हूँ जननी हूँ, कोमल हूँ जननी हूँ, ममता की मूरत हूँ, लेकिन रणभूमि में मुझे रण चंडी तुम मानिए। कोमल हूँ जननी हूँ, ममता की मूरत हूँ, लेकिन रणभूमि में रण चंडी मुझे जानिए। और जब जब हम इतिहास को पलट कर देखते हैं, रानी लक्ष्मीबाई जैसी कितनी ही औरतों ने इस पूरी दुनिया को बदल डाला, पूरी अपने बच्चों की, अपने पति की, सबकी बलि दे, सबको, सब किसी का ध्यान ना करते हुए इस देश के लिए अपना सब कुछ लुटा दिया। तो चार लाइनें, पलट के एक बार देखो झांसी के मैदानों में, पलट के एक बार देखो झांसी के मैदानों में, आज भी जहाँ लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। पलट के एक बार देखो झांसी के मैदानों में, आज भी जहाँ लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। और जब तक वो नारी कोमल है लेकिन कमज़ोर नहीं, हम नारी की कोमलता को, उसके भावुक हृदय को, अगर वो झुकती है तो अपनी मर्जी से, अगर वो अपने बच्चों के सामने अपनी इच्छाओं का, अपने पति के सामने अपना समर्पण करती है तो स्वेच्छा से, वरना उसकी इच्छा के विरुद्ध उसको भगवान भी नहीं झुका पाए। और इस चीज़ को मैं अपने आगे चार पंक्तियों में दिखाना चाहूँगी। ये भूमि शमशान बनी, ये भूमि शमशान बनी संघारिणी जब रक्तिका, ये भूमि शमशान बनी संघारिणी जब रक्तिका, और देवों ने भी हार मानी नारी बनी जब चंडिका। जैसा कि हम देखते हैं जब महाकाली जी के पैरों के नीचे भी भगवान शंकर को आना पड़ा। ये भूमि शमशान बनी संघारिणी जब रक्तिका, और देवों ने भी हार मानी नारी बनी जब चंडिका, नारी बनी जब चंडिका। तो इतना ही कहना चाहूँगी कि जो नारी की मौन है, नारी की चुप्पी है, वो तूफान से पहले की शांति है।
हम्म।
उसको जब
लेकिन इस शांति को अब खोलना होगा, क्योंकि owaisi जैसे दरिंदों की आवाज को अगर कम करना है तो उससे ज्यादा आवाज बढ़ाकर बोलना होगा।
अभी।
और इसीलिए हमने यहाँ पर आज नारी शक्ति को, कवयित्रियों को बुलाया है और झांसी के रानी के जयंती के मौके पर इस दरिंदे की आवाज से ऊंचा आवाज उठाकर उसके आवाज को कमजोर करना या कम कर कर उसके सामने अपना आवाज बढ़ाने का हम मौका आपको दे रहे हैं। हमारे साथ नफीसा खान है। नफीसा, क्या कहेगी ये इसके दरिंदे के भाषण को सुनने के बाद?
सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार करती हूँ कि आपने मुझे इस मंच पर बुलाया या अपने विचार, अपनी भावनाओं को रखने का मौका दिया। उसके बाद मैं सिर्फ पहले एक भारतीय होने के नाते, एक मुसलमान बच्ची होने के नाते इतने बोलूँ, इतना बोलूँगी कि सदाए मस्जिदों की जा मिली मंदिर की घंटी से, यही संगम जहाँ पर हो वो हिंदुस्तान लगता है। गंगा और जमुना से मोहब्बत है नफीसा को, मेरा ये मुल्क ही मुझे सारा जहान लगता है, मेरा ये मुल्क ही मुझे सारा जहान लगता है।
वाह,
जैसा कि मैंने अभी उनका भाषण सुना, वो एक माँ के ऊपर बोला गया था।
हम्म,
मुझे परवरिश में सिखाया गया है या मुझे परवरिश में ये मिला है कि माँ तो माँ होती है, ना वो Hindu हो या चाहे वो मुसलमान क्यों ना हो या फिर वो हमारी Bharat माँ क्यों ना हो, लेकिन माँ का दर्जा तो जन्नत का दर्जा दिया, दर्जा बताया गया है, तो वो माँ है, चाहे वो Hindu हो या फिर गौ माँ हो या फिर कोई और अन्य माँ क्यों ना हो, माँ का सम्मान करना हमारा कर्तव्य है। माँ की शान में या कोई भी गलत अल्फाज ऐसे बोले जाएंगे तो हम भारतीय नारी या हम नारी होने के उस पर चुप नहीं बैठेंगे, क्योंकि हमको भी कल को एक माँ बनना है। हम नारी हैं और नारी का सम्मान हमारा कर्तव्य है, हमें इसकी लड़ाई लड़नी ही होगी। जैसा कि वो मुसलमान थे, मैं उनसे बोलना चाहूँगी कि उन्होंने मुसलमान के नाते इतनी घटिया या इतनी गंदी अल्फाजों से अपना बयान किया। मैं बोलना चाहूँगी क्या उन्होंने ये बयान देने से पूछे सभी मुसलमानों से पूछा था कि सभी मुसलमानों की सोच ऐसी है? लेकिन नहीं, मैं भी एक मुसलमान हूँ, सभी मुसलमानों की सोच ऐसी नहीं हुआ करती। बहुत से मुसलमान ऐसे भी हैं जिसमें अब जो मुसलमान या Hindu में नहीं देखते। मैं काव्य पाठ करती हूँ, जब भी मंचों पे जाती हूँ या लोगों के अपने साथियों के साथ बैठती हूँ तो वहाँ सुनने को मिलता है कि मैं Hindu हूँ और मैं मुसलमान हूँ। लेकिन मैं इतना बोलूँगी, ना मैं Hindu हूँ ना मैं मुसलमान हूँ, मैं इंसान हूँ और Bharat माँ की शान हूँ।
वाह,
Bharat माँ की शान मेरा पहला कर्तव्य रहेगा। एक नारी के नाते, एक भारतीय होने के नाते Bharat माँ की शान को बचाना मेरा पहला कर्तव्य है। और ऐसे विरोधियों को या Bharat माँ की शान के खिलाफ ऐसे अल्फाज यूज़ करने वाले लोगों को हमें सज़ा देनी होगी, उनके खिलाफ लड़ाई लड़नी होगी, क्योंकि ये माँ की बात है। वो कोई राम जी की माँ हो या रहीम जी की माँ हो, माँ तो माँ है और उनके खिलाफ हमें आवाज़ उठानी ही होगी।
हम्म, कोई कविता?
क्योंकि आज लक्ष्मी बाई जी का जन्मदिन है, उनके ऊपर सिर्फ ये बोलूँगी कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। मैं एक नारी हूँ, एक लड़की हूँ, एक बिटिया हूँ। आज मुझे समाज में बहुत सी बुराइयों का सामना करना पड़ रहा है, या न्यूज़ द्वारा, मीडिया द्वारा जो मुझे अल्फाज या जो न्यूज़ें मुझे सुनाई देती हैं उनके खिलाफ सिर्फ इतना ही बोलूँगी, क्योंकि आज बेटों और बेटों में बहुत भेदभाव हो रहा है। तो इस पर छोटी सी कविता मैं बोलना चाहूँगी कि लड़की, क्या लड़की को ही अभिशाप है, क्या उसका दुनिया में आना पाप है?
जाने क्यों लड़कियों को सताते हैं लोग, जाने क्यों लड़कियाँ होने पर मातम बनाते हैं लोग। क्या कोई मुझे इस बात का जवाब दे पाएगा? क्या लड़की के बिना आपका वंश आगे बढ़ पाएगा? हर माँ बेटी बहन बहू है लड़की, एक नहीं दो दो कुलों का नाम रोशन करती है लड़की। करुणा का रूप है लड़की, घर बने स्वर्ग जिसे वह नाम है लड़की। लक्ष्मी दुर्गा सरस्वती में विद्यमान है लड़की।
वाह, हमारे साथ मुदिता रस्तोगी जी भी आई हुई है, मैं आपका स्वागत करता हूं। अब आगे के कार्यक्रम में मुदिता जी भी अपने काव्य पाठ के द्वारा, अपने प्रतिभा के द्वारा owaisi जैसे दरिंदे के बयानों पर अपनी बात को रखेगी। हम यहाँ पर रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फिर आएंगे और हम आह्वान कर रहे हैं कि जो महिलाएं अगर फोन कर कर कोई का अपनी काव्य प्रतिभा के द्वारा, कोई शब्दों के द्वारा, शेरो शायरी के द्वारा अगर बात कहना चाहती है तो जरूर कॉल करें। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं बिंदास बोल और बिंदास में हम आपके सामने लेकर आए owaisi के नंगा नाच की सीरीज। लगातार चौबीसवें दिन हम आपके सामने आज एक ऐसा कार्यक्रम लेकर आए जो हिंदुस्तान के लिए सबसे प्रेरणादायी जीवन है। ऐसा दिवस है जब झांसी की रानी के जयंती के मौके पर हिंदुस्तान के आधुनिक हिंदुस्तान जो करवट ले रहा है, बदल रहा है, ऐसे में इस देश की नारी शक्ति को अपनी बात रखने का मौका मिल रहा है। वो केवल विकास की बात नहीं कर रही है, तो हिंदुस्तान के दुश्मन को ललकारने का भी काम करती आई है। और Bharat की वीरांगनाओं की तो कथाएं दुनिया में प्रेरक कथा के तौर पर जानी जाती है। अगर किसी एक देश की सबसे ज्यादा वीरांगनाएं की कथाएं दुनिया में जानी जाती होगी तो अकेला हिंदुस्तान है, जहां पर वीरांगनाओं की कथाओं की संख्या लाखों से ज्यादा है। लाखों साल के इतिहास में और आज़ादी के दो युद्धों में, खास करके एक हज़ार साल पहले और फिर दो सौ साल ब्रिटिशों के खिलाफ, ऐसे दोनों बार में हमारे पास इतनी वीरांगनाएं की कथाएं है, प्रेरणादायक कथाएं है, लेकिन झांसी के रानी का एक विशेष महत्व है। और इसलिए आज उनके जयंती के मौके पर हमने चार कवयित्री को आपके सामने लाया है और हम उनसे बात कर रहे हैं। हमारे साथ रूबी मिश्रा जी जुड़ी हुई है हैदराबाद से, हम उनके पास जाएंगे, लेकिन उसके पहले हम आपको दिखाते हैं कि Bharat के देवी देवताओं के बारे में, खास करके देवियों के बारे में अकबरुद्दीन owaisi क्या कहता है।
जो पूजा करते हैं कितने? राम, लक्ष्मण, दुर्गा, लक्ष्मी, फुला, क्या क्या है, कितने भाई? हर आठ दिन में एक नया पैदा हो जाता है। अब तो नए आ गए, गणेश थे, वो थे, बहरहाल अब हनुमान जयंती आ गई, रामनवमी आ गई, लक्ष्मी मालूम थी, ये भाग्य लक्ष्मी आज तक नहीं सुने।
ये कौन सी नहीं है भाई? और दुर्गा सुने, ये सुने, बहरहाल मैं क्या बोलूं, कैसे कैसे नामा है ये। मुबारक महफिल में वो मनुष्य नामों को लेके खराब करना नहीं चाहता।
रूबी मिश्रा जी, आप बेहतर इसको जानती होगी, मुझे ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि इसकी दरिंदगी की गंध का बदबू सबसे ज़्यादा अगर कहीं आती होगी तो हैदराबाद में आती होगी, इसलिए मैं आपको आपके काव्य पाठ के द्वारा आपकी बात रखने के लिए कहूँगा।
झांसी की रानी हम बहुत बहुत प्रणाम और नमन करते हैं उस झांसी की भूमि पे जो उस त्रेता युद्ध में झांसी की रानी ने महिला होकर अपने बच्चे को अपने शरीर से बांधकर और युद्ध किया था और विजय प्राप्त हुई थी झांसी के देश को। तो आज मैं हैदराबाद नगर से आप सभी के समक्ष उन माताओं, उन माँ लक्ष्मी, उन देवी, उन दुर्गा के ऊपर एक दुर्गा दुर्गा ही रूप में आपसे समक्ष बात करती हूँ, जो हमारे Bharat देश में आज Bharat को बांटने के लिए यहाँ पर उसके त्रेता युग के देवताओं, देवी देवताओं के बारे में अपशब्द कहने वाले की जबान खींच लेना चाहती हूँ। ऐसे ही वंशज हमारी माँ सीता के ऊपर उपलक्षण करने के चक, उसमें उस चक्रव्यूह को हम गाथा में बनाएंगे। आपके संग सारी खुशियां और उन माँ, उन देशभक्तों को नमन करेंगे, प्रणाम करेंगे। खूब उछाली है रे दुष्ट, तुमने ऐसे अभिसार की, बोलो अब की आ जाओ तुम इस महिला संसार की, देवी हो या देवता, जिन पर तुम कदम उठाओगे, Bharat माँ के हाथों में तकदीर हमारी बदली है। रोने वालों की सूरत पे कहीं नजर ना आओगे, रोने वालों की सूरत पे कहीं नजर ना आओगे, तस्वीर माँ की बदली है Bharat के इंसानों की। कहता है हर बच्चा बच्चा, कहता है हर बच्चा बच्चा, झांसी रानी के लाल की, हम हैं उस झांसी रानी की औलाद। जहां पर जाएं हर माता बहनों और देवी देवताओं की करेगा जो अब अभिसार, उसको छोड़ ना पाएंगे। उसको इस भिनसार की बोली में धूल धुलैया भूल भुलैया थूथू होगी अभिचार की। ऐसे ऐसे अपने मुंह औंधे पे मिट जाएगी वो सरकार की। तेरे हाथ बंधाओ, जीवन का पथ नया उजाला है, आएगा हम हर मैया मैया को किसने गोधुली में बांधा है, आएगा हर मैया मैया को किसने गोधूली में बांधा है, घर के अपनी गैया को ऐसी गौ माँ पे जिसने अभिसार किया उस वो शर्मनाक को हम जीवन दाता देंगे नहीं। हमारे हैदराबाद चार मीनार के नीचे माँ लक्ष्मी को, माँ भाग्य लक्ष्मी को जिसने पूजा, वो यहाँ का ही एक मुसलमान था। आज तुम अपने आए हुए इस शहर में अपना राज बताते हो, हो अगर दम में तुम में आओ मेरे सामने, इस अविचार के तंत्र में तुम कैसे भागोगे, अपनी हाथ और झोलियों में भर भर के यहाँ से जाओगे।
नहीं सुबह का आज भगवा रंग में अनुसार की, बोलो अब की जीत हुई है लक्ष्मी माता भाग्यनगर की। अंग अंग लगा भगवा रंग, रंग जाएगी सुबह की माथे, रंग जाएगी सुबह की माथे, संग राग मल्हार की, नई शाम सज धज कर अपनी अपने राग की। बारिश हर घर में है, बोलो अब की अभिसार की, अब खूब लची है हर मंदिर गुरुद्वारा तेरा, हर मंदिर गुरुद्वारा तेरा, ये है मेरी भूल भुलैया की। हर गांवों में, हर शहरों में, हर मंदिर में बांधेंगे हम एक नई गैया की। गौ पूजा के आगे जो भी
चलिए
आचार विचार बदल जाएगा, अगर तुमने माँ का दूध पिया है, आ जाओ मेरे सरकार की, मेरे ही सामने भगवा वस्त्र पहनाकर तुम इससे रावण बन जाए तो तुम्हारी शक्ति है, हम रावण बन जाए तो हमारी शक्ति है। वध करना राम रूप बनकर आए और हराने, तुम इस Bharat की इस देवी देवता के ऊपर आचरण करने के लिए कृष्ण रूप धर कर आए। जन जन के अभिमान धरा पर, जन जन का अभिमान धरा, स्वर्ग सा सपना बनकर आए। कितने दानों पर मानव की विजय पताका तुम लहराए, हे राम तुम लहराए, तुम्हारे तुम के स्वयं राष्ट्र के धर्म हो, राष्ट्र का सहज चेतना बनकर आए। स्वतंत्रता के तुम हो, कीर्ति भगवा फर लहराए। हो युग के सम्राट शांति क्या दूत अहिंसा व्रत लाए। हो जननी माँ के लाल तुम हो, प्राण देश के Bharat की शान हो, हर व्यक्ति का अभिमान हो, हर श्रम के गान हो, दया अमृत ढाले हुए हम भाग्य लक्ष्मी पर ऐसे आज आने ना देंगे। अगर शक्ति है तुम में तो वो शक्तियां हम Bharat की हर नारी हर ना, हर लड़की कन्या में है। अगर तुम में दम हो तो तुम आकर मेरे सामने चलना। सब साज देश के हंस हंस कर चलने वाले मनुज एक है, राष्ट्र एक है। यही गान तुमने गाए, यही गान हमने गाए। स्वतंत्रता के तुम हो, भगवा बनकर लहराए। तुम हो दिनकर का तेज, प्रभाकर की शीलता शीलता, तुम ही हो सागर का वृक्ष, जीहा का पालन पानवता। तुम तारों की ज्योति हो, दामिनी का उज्जवल उज्जलता, तुम आंधी वेग हो, हिमाचल सी स्थिर स्थिरता, तुम आकाश ज्योति के अंश हो, तुम्हें कैसे कोई छू पाए। स्वतंत्रता के तुम हो, भगवा बनकर लहराए, राम बनकर तुम आए। आओ तुम में दम हो, सीता के रंग में रंग जाए, सीता के रंग में रंग जाए। ऐसे हम भाग्यनगर हैदराबाद भाग्यलक्ष्मी माता माँ सीता के ऊपर जो इस शब्दों को उछाला जाएगा, उसे हम कोई भी नारी, इस Bharat देश की नारी ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इस नारी पे हर एक के
बिल्कुल। रूबी मिश्रा जी, धन्यवाद, आपने आपकी बात को कहा। आप हमारे साथ हैदराबाद से जुड़ी थी। Skype पर आप भी कॉल कर सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं। हम महिलाओं को ज़्यादा तवज्जो देंगे, ज़्यादा महत्व देना चाहेंगे आज के दिन। हालांकि पुरुष भी कॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी बहन, आपकी माँ, आपकी पत्नी आज के दिन बोली, आप भले उनको बोलने के लिए कहे, तो मैं आपका आभारी रहूंगा, क्योंकि आज का दिन झांसी की रानी के जयंती के बहाने owaisi पर हम नारी शक्ति को अपनी बात रखने का मौका देना चाहते हैं। हमारे साथ मुदिता रस्तोगी जी जुड़ी है। मुदिता जी, आपने इसकी बात को देखा, आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, owaisi साहब ने एक बार नहीं कई बार बयान दिए हैं इस तरह के, और उनके बारे में कुछ भी कहने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि वो ऐसा कहते क्यों हैं। सबसे पहली जो मुझे जो ऐसा लगता है कि उन, उसके पीछे वजह क्या हो सकती है कि देखिए, दो तरह की चीज़ें होती हैं, मोहब्बत होती है और नफ़रत होती है।
हम्म।
तो मोहब्बत को हम अक्सर सोचते हैं कि बहुत छोटी चीज़ है, कमज़ोर है बेचारी, नफ़रत के आगे you know नफ़रत ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा ताकतवर है और वो कहाँ जीने देगी मोहब्बत को। लेकिन अगर आप सचमुच देखें तो मोहब्बत ज़्यादा पावरफुल होती है, ज़्यादा ताकतवर होती है, ज़्यादा और और नफ़रत जो है वो बहुत खौफज़दा होती है उससे, बहुत खौफज़दा होती है।
हम्म।
और शायद यही वजह है कि जो भी नफ़रत है, चाहे वो जो भी उपद्रवी तत्व हों, जो भी आतंकी तत्व हों, उन्हें इस तरह से इतना हंगामा करना पड़ता है, इतना शोर करना पड़ता है, तमाशा करना पड़ता है, ताकि लोग उनसे जुड़े रहें, अपना अस्तित्व दिखाने के लिए, ताकि लोग उनसे जुड़े रहें।
अपना अस्तित्व दिखाने के लिए,
क्योंकि देखिए, कहते हैं ना कि जो बादल गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं।
हम्म।
तो अगर मोहब्बत जो है और जो प्यार है, जो शांति है, उसे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। नफ़रत को इसीलिए इतना उबाल लाना पड़ता है क्योंकि वो डरती है, वो खौफ में है कि अगर लोगों को मोहब्बत का चस्का लग गया, अगर ज़रा सी छूट मिल गई और तो तो मोहब्बत जो है वो इस तरह फैलेगी कि फिर कोई वजूद नहीं रह जाएगा नफ़रत का।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि इसी वजह से मुझे मुझे ऐसा लगता है कि यही एक वजह है कि जो भी आतंकी तत्व हैं उन्हें इतना शोर मचाना पड़ता है। चाहे आप और, और जो नारी है, जो हिंदुस्तान की नारी है, वैसे कहीं की भी, पर जो हिंदुस्तान की नारियां हैं उन्होंने अक्सर ही आवाज़ उठाई है इसके खिलाफ। कहीं भी आप देखें, स्त्री तो वैसे भी मोहब्बत और शांति और सुकून और इसकी एक एक छवि मानी गई है।
हम्म।
तो उन्होंने हमेशा इस बात को की के लिए आवाज़ उठाई है और नफ़रत का जवाब का जवाब मोहब्बत से भी दिया है और नफ़रत से भी दिया है, आ, मतलब वायलेंस से भी दिया है और नॉन वायलेंट तरीके से भी दिया है।
हम्म।
चाहे आप झांसी की रानी की हम बात कर रहे हैं, वो तो खैर बिल्कुल है ही, और आप चाहे मलाला का एग्जाम्पल ले लीजिए जो पाकिस्तान में पढ़ाई करना चाहती थी, एक छोटी सी बच्ची जिसने आतंकियों की नींदें उड़ा दी थी।
तो आ, मुझे लगता है कि स्त्री ने हमेशा ही आवाज़ उठाई है इसके खिलाफ और आ, वो समझती है कि ये नफ़रत कितनी कमज़ोर है। तो इस पे मैंने कुछ लिखा था छोटा सा एक चार लाइनें कि जो ली रंजिश ज़माने से तो फिर अंजाम का क्या डर, कि जो ली रंजिश ज़माने से तो फिर अंजाम का क्या डर, कफन अपना हम अपने साथ ले घर से निकलते हैं।
हम्म
जो ली रंजिश ज़माने से तो फिर अंजाम का क्या डर, कफन अपना हम अपने साथ ले घर से निकलते हैं। बड़ा अहमक है तू जो हमको यूँ आंखें दिखाता है, बड़ा अहमक है तू जो हमको यूँ आंखें दिखाता है कि बन के खौफ हम ही तो तेरी नज़रों में पलते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो आंखें दिखा रहे हैं, चाहे वो
हम्म। मतलब इसके मन में या इसके आंखों में जिनका डर है उनके खिलाफ ये आंखें फाड़कर अपना अंदर का गुस्सा दिखाना चाहता है।
बिल्कुल।
वास्तवता यह है कि जिनके खिलाफ बोल रहा है उनके बारे में ही इसके मन में खौफ है, डर है, भीति है।
खौफ है, बिल्कुल वो डिफेंस मैकेनिज्म होता है एक इंसान का कि जब वो किसी से डरता है तो वो उस वक्त थोड़ा सा आ, सामने आ, सामने थोड़ा दिखाना चाहता है कि मैं खुद को समझाने के लिए शायद या या मे बी सबको सामने दिखाने के लिए कि मैं डरा नहीं हूँ, वो आ, शोर मचाता है, थोड़ा आंखें दिखाता है।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि ये खौफ है उल्टा उनका।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि इस पे इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज का हिंदुस्तान जो है वो जानता है कि
परेशान परेशान तो नहीं होना है, लेकिन जवाब जरूर देना है। हम कॉलर के पास भी जाएंगे, कॉलर को कहेंगे कि आप Skype पर कॉल कर सकते हैं, आप फोन पर कॉल कर सकते हैं, और हमारे पास Facebook पर भी काफ़ी कविताएं आ रही है। कुछ जाने वाले लोगों ने मेरे मोबाइल पर भी कविताओं के कुछ वाक्य भेजे हैं, लेकिन लाइनें भेजी है, लेकिन मैं कहूँगा कि आप नंबर पर बात करें तो हम आपको सीधे लाइव में कनेक्ट करेंगे। कुछ कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए
हाँ, मैं भगीरथ सिंह बोल रहा हूँ सर, हैदराबाद से।
बोलिए,
हेलो।
क्या कहना है आपको?
हाँ सर, मैं भगीरथ सिंह बोल रहा हूँ सर, हैदराबाद से।
हाँ
मैं ये ये कहना चाहता हूँ सर आपको कि इस आतंकवादी को जो owaisi है बहुत भौंकता है जो पब्लिक के बीच में, इसके सरेआम उसको फांसी के फंदे पर लटका देना चाहिए सर।
हाँ हाँ
और मैं राजा सिंह जी को इस चैनल के माध्यम से कहता हूं कि राजा सिंह जी आप कोशिश करिए, हम आपके साथ हैं।
हम्म,
और हमारा राजा सिंह इसको चुनौती दे सकता है हैदराबाद से, और ये भेड़िया एक न एक दिन जरूर मरेगा सुरेश जी, मैं आपसे वादा करता हूं आज।
धन्यवाद।
हेलो।
भेड़ियों को तो एक दिन जाना ही होता है और समय के पहले जाना होता है, लेकिन उसके लिए Bharat की व्यवस्था व्यवस्था के द्वारा कैसे मारेंगे ये जरूरी है, क्योंकि इसी व्यवस्था के द्वारा ही ऐसे शक्तियों को रोकने के लिए इनको बनाया गया है, तो उन शक्तियों का उपयोग होना चाहिए, ऐसा हम मानते हैं। अगले कॉलर के पास भी चलते हैं, आप भी कॉल कर सकते हैं। अगले कॉलर, जय हिंद, क्या कहना है आपको?
हेलो।
बोलिए।
सर नमस्कार।
नमस्कार, आप लाइव में जुड़ चुके हैं, क्या कहना है आपको?
सर मेरे को ये कहना है, ये owaisi चाहता क्या है?
आपको क्या लगता है?
जी सर।
आपको क्या लगता है ये क्या चाहता है?
इससे पूछिए सर कि एक इनका एक राजा भी था अकबर, जिसमें एक माता की जोत नहीं पूजा पाए थे। ये ये है क्या?
हाँ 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 हाँ, क्या क्या करता है वो बता पाएंगे आप?
इसकी औकात क्या है? मैं ये पूछना चाहता हूँ साहब, जो इतना दुर्गा के लिए और सबके लिए बोलता है।
हम्म, धन्यवाद। हम कहेंगे कि नए नए तर्कों के साथ अपनी बात को रखिए, केवल आह्वानात्मक या केवल प्रतीकात्मक बात को ना कहे। अगले कॉलर के पास चलते हैं। Skype पर भी कई कॉलर कॉल कर रहे हैं। हम कहेंगे कि आ, काव्य वाले लोग ज्यादा प्रायोरिटी से कॉल करें। अगले कॉलर, जय हिंद।
मैं उमेश कुलकर्णी बोल रहा हूँ औरंगाबाद से।
हाँ,
हेलो।
क्या कहना है आपको?
हाँ मैं सर मैं ये बोल रहा हूँ आपके जो <clears throat> Mumbai में जो राज ठाकरे, उद्धव ठाकरे शिवसेना के हिंदुत्ववादी आदमी, हिंदुत्व के रक्षा करने वाले आदमी है, वो अभी तक उस सवाल क्यों बात नहीं कर रहे सर?
हम्म हम्म, पूछिए ना आप उनको, आप वहां लोकल कॉल है, बोल दीजिए।
हेलो।
हाँ हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप,
हाँ सर, ये <clears throat> Mumbai में जो
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपका सवाल बिल्कुल सही है कि मुंबई के तथाकथित सारे हिंदुत्ववादी कहाँ है।
यस हेलो, वो अभी तक खामोश क्यों बैठे? वो अभी तक इतने दिन से आपका प्रोग्राम टीवी पे चल रहा है सर, वो भी देख रहे होंगे अभी तक ये कार्यक्रम,
हम्म, धन्यवाद।
ये क्यों अभी तक खामोश बैठे?
बिल्कुल, उनके खामोशी, उनके चुप्पी का जवाब देना पड़ेगा। अगर आज नहीं देंगे तो इतिहास ये जरूर पूछेगा। हर उस चुप रहने वाले को जिसके पास बोलने की ताकत थी या हिंदुस्तान उसके मुंह से किसी शब्दों की प्रतिक्रिया चाहता था, वो आज चुप क्यों बैठा है? आज अगर जवाब पूछने लायक उसको कोई होगा ना होगा, इतिहास ये उसको सवाल जरूर पूछेगा। अगले कॉलर, जय हिंद, बोलिए,
हेलो।
क्या कहना है आपको?
जी जी सर, मैं जो सबसे पहले झांसी की रानी के जो जन्म दिवस पर बधाइयाँ देना चाहती हूँ।
हाँ,
और दूसरा ये बोल रही हूँ कि ये जो इंसान इतना बोल रहे हैं हमारे यहाँ हिंदुस्तान में रहकर हमारी देवी देवताओं के बारे में हमारी सरकार क्यों नहीं कुछ कर रही है, क्यों बैठी हुई?
हम्म हम्म, बिल्कुल।
भाजपा इतने दिनों से कह रही थी कि हम लाएंगे, हमारे जो देवी देवताओं के लिए अपमान हो रहा है, Congress मुसलमानों का पक्ष कर रही है, वो तो आज BJP कहाँ गई है? बड़े बड़े नेता आके दावा कर रहे हैं, वो क्यों नहीं कर रहे कुछ इसके साथ, क्यों नहीं इसको कहीं सजा दिलवा रहे, क्यों नहीं इसके खिलाफ बोल रहे हैं, क्यों नहीं कर रहे कुछ भी?
हम्म।
आज देश की नारी तो जागृत है, मगर सब अपने अपने घरों में कैद है, अपने अपने बंधनों में, अपनी अपनी जिम्मेदारियों में उलझी है।
हम्म।
लेकिन जो कर सकते हैं वो पुरुष वर्ग और नेता जो हम जिसको चुन रहे हैं, इस पद पर पहुंचा रहे हैं, वो क्यों नहीं कुछ कर रहे इसके खिलाफ? ये सरेआम हमारी माता बहना दे, देवी देवता सबके बारे में बोल रहा है और हम सुन रहे हैं। हमारी गौ माता को बोल रहा है हम उसे खाएंगे और मजा के भाई मजे के बारे में कोई समझौता नहीं, ये इंसान सरेआम बोल रहा है। तो ये हैदराबाद में Hindu है वो सब क्यों सो रहे हैं, या देश की जनता क्यों सो रही है? प्रधानमंत्री को इधर उधर यात्राएं करने के बजाय ऐसे व्यक्ति को कैद में करने का आदेश देना चाहिए जो यहाँ पर अराजकता फैलाने की कोशिश कर रहा है।
धन्यवाद। आप जैसी माता भगिनियां बोलने के लिए आगे आ रही है, यह इस कार्यक्रम का यश है। चुप रहने वालों को तो सवाल पूछा जाएगा, लेकिन मैं आप जैसे बोलने वालों का अभिनंदन करता हूं कि जो हिम्मत से अपना नाम बताकर, कहां से बोल रहे हैं बताकर अपनी बात को रख रहे हैं। अगले कॉलर, जय हिंद।
जय हिंद सर, मैं आकाश चौधरी बोल रहा हूँ रुद्रपुर से।
हाँ।
मेरा कहना यह है, आ, आज के दिन रानी लक्ष्मीबाई के जन्मदिन है, लेकिन कोई भी टीवी चैनल जो है इसको दिखाने के बजाय एक हीरो की बहन की शादी की कवरेज दिखा रहा है।
हम्म।
बड़े दुर्भाग्य की बात है।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात ये, ये उन नारियों के लिए प्रेरणा का दिन है जो सब कुछ होते हुए भी ये सोचती है कि हम कुछ नहीं है।
हम्म।
और रही बात owaisi की, owaisi के लिए हमें अपनी बहनों को भेजने की जरूरत नहीं है, उसके लिए सुरेश साहब काफ़ी है, जिसका असर जो है। धन्यवाद, मुझे इतना ही कहना है।
लेकिन हम सबका साथ चाहते हैं। हम चाहते हैं कि अकेले तो उपाय इसका कर सकते हैं, लेकिन उप-, उस उपाय से नहीं जाना है। उपाय से जाना है हिंदुस्तान को जगाकर। पूरा देश इसके खिलाफ ये जाने, बोले, पहचाने। कुछ लोग कहते हैं कि आपके कार्यक्रम से कहीं इसको पब्लिसिटी तो नहीं मिल रही। भाई, अगर आपके शरीर में कोई बीमारी है और उसको एज अर्ली एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो उस बीमारी का ज्ञान अगर आपको हो जाता है तो यह अच्छा है, या बीमारी बढ़ने के बाद उसका ज्ञान हो यह अच्छा है। बीमारी आपको जानना जरूरी है, पहले जान जाओगे तो जल्दी उपाय करोगे, कम नुकसान में रहोगे। देरी से जानोगे तो ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ेगा। हिंदुस्तान का ज़्यादा नुकसान हो ये हम देख नहीं सकते, और इसलिए जल्दी से जल्दी इसका उपाय हो। इसलिए इसके बढ़ने के पहले, इस बीमारी ने पैर फैसलने के, फैलाने के पहले हिंदुस्तान को जगाने का काम हम उसके नंगे नाच के द्वारा आपके सामने दिखा रहे हैं। हमारे साथ चार कवयित्रियां और साथ में तमाम भारतवासी टेलीफोन के द्वारा, Skype के द्वारा जुड़े हुए हैं। लेकिन हम यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। बिंदास बोल चाहे।
ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं बिंदास बोल और बिंदास में हम आपके सामने लेकर आए हैं owaisi के नंगा नाच के सीरीज में आज झांसी के रानी के जयंती पर कवयित्री के owaisi पर वो वार, जो कि हिंदुस्तान की प्रतिक्रिया के तौर पर पूरे भारतवर्ष की नारी शक्ति के तौर पर हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ी हुई है। हमारे साथ एक कॉलर है, उनके पास पहले चलते, उसके बाद हम कवयित्री की कविताओं के पास आएंगे। बोलिए, जय हिंद।
जय हिंद सर।
बोलिए।
हाँ सुरेश जी, मैं मुन्ना गुरु बनारसी मुंबई से बोल रहा हूँ।
बोलिए बोलिए।
हाँ सर, हमको ये बात कहना है कि इत-, इतने दिन से हम लोग ये कार्यक्रम चला रहे हैं, इसके खिलाफ अभियान चला रहे हैं, लेकिन प्रशासनिक रूप से आज तक इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई सर।
हाँ। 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 हम्म।
तो मैं, हम, हम ये बात आपके सामने कर रहे हैं कविता में सर कि देशद्रोह का क्यों नहीं होता इस पर केस, देशद्रोह का क्यों नहीं होता इस पर केस, क्या यह Bharat हो गया मुर्दों वाला देश, मुर्दों वाला देश, मुर्दों वाला देश भीम की गदा कहाँ है, कुरुक्षेत्र में ज्ञान कृष्ण की अदा कहाँ है, मुन्ना गुरु जिसे Bharat से प्यार नहीं है उसे देश में रहने का अधिकार नहीं है।
हाँ। हम्म। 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 वाह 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 वाह, धन्यवाद।
धन्यवाद, जय हिंद सर।
देश के प्रतिभाशाली लोग अपने अपने घर से बात को कर रहे हैं। मैं जल्दी एक कार्यक्रम लाने वाला हूं कल परसों में, इस देश के विभिन्न प्रकार की प्रतिभाएं जिनके पास है, जो कविता कर सकते हो कविता के द्वारा, जो कार्टून बना सकते हो इसके ऊपर कार्टून बनाए, जो, अ, एनिमेशन बना के इसकी बात को रख सकते बनाए। हम इसको नेशनल विलन के तौर पर रखें, क्योंकि ये एक अकेला व्यक्ति नहीं है, एक ऐसी प्रवृत्ति है जिसको हिंदुस्तान से नेस्त नाबूद अगर करना है तो इसको, इस विलन को हमने लोगों के सामने विभिन्न प्रतिभाओं के द्वारा रखना है। मुंबई से कई फिल्म इंडस्ट्रीज के लोगों ने इसके ऊपर गाने बनाकर हमको भेजे, हम वो भी आपके सामने लेकर आने वाले हैं। तमाम रचनाएं आ रही है, हम कार्टून बनाने वाले, एनिमेशन बनाने वाले या अन्य प्रतिभाओं के द्वारा इसका विरोध करना चाह रहे लोगों को आह्वान करते हैं कि आप हमारे Facebook पर हमसे जुड़िए और आप क्या करना चाहते हैं हमको बताइए, हम आपका संपर्क करेंगे और ऐसे लोगों को हम इस कार्यक्रम में बुलाएंगे, Skype के द्वारा, गूगल हैंगआउट के द्वारा या प्रत्यक्ष स्टूडियो में बुलाएंगे। एक और कॉलर हमारे साथ ही, उनके पास चलते हैं। जय हिंद।
हाँ, मैं डॉक्टर अनुषी शर्मा बोल रही हूँ दिल्ली से।
बोलिए।
और मैं अपनी कविता सुनाना चाहती हूँ, वीर रस की कविता है जो आज के मौके के लिए अच्छी रहेगी।
बोलिए बोलिए।
हाँ। मेरे नयनों में स्वप्न पल रहा वर्षों से, मेरे नयनों में स्वप्न पल रहा वर्षों से, प्रिय आज वो साकार होना चाहिए। ये Bharat की नारी अपने स्वप्न के बारे में अपने पति से बोल रही है कि फूलों जैसा कोमल नहीं बनना मुझे, फूलों जैसा कोमल नहीं बनना मुझे, शूलों की मुझे तो खतबार होना चाहिए, फूलों शूलों की मुझे तो खतबार होना चाहिए। लड़ सके हैं गीत मेरे घाटी के भी पार जाके, लड़ सके हैं गीत मेरे घाटी के भी पार जाके, शब्दों को मेरे तलवार होना चाहिए, शब्दों को मेरे तलवार होना चाहिए। अलंकरणों को मैं त्याग रही हूँ प्रिय, अलंकरणों को मैं त्याग रही हूँ प्रिय, मुझे अब इनका भार नहीं चाहिए। देश की पुकार सुनो, शत्रु की हुंकार सुनो, देश की पुकार सुनो, शत्रु की हुंकार सुनो, मेरा शस्त्रों से श्रृंगार होना चाहिए, मेरा शस्त्रों से श्रृंगार होना चाहिए। मेरे नयनों में स्वप्न पल रहा वर्षों से, प्रिय आज वो साकार होना चाहिए। तूफानों के डर से पीछे हट जाए जो, तूफानों के डर से पीछे हट जाए जो, ऐसी नौका की पतवार नहीं चाहिए, ऐसी नौका की पतवार नहीं चाहिए। जुगनू की चमक जैसा नहीं बनना मुझे, मुझे अंधियारे में मशाल होना चाहिए, मुझे अंधियारे में मशाल होना चाहिए। सुरीली मोहक तानों में बहुत गा चुकी हूँ मैं, सुरीली मोहक तानों में बहुत गा चुकी हूँ मैं, मुझे युद्ध भूमि में शंखनाद होना चाहिए, मुझे युद्ध भूमि में शंखनाद होना चाहिए।
वाह वाह।
वीरों के रुधिर में बन के बहू में ज्वाला, वीरों के रुधिर में बन के बहू में ज्वाला, वीरता की ऐसी हुंकार होना चाहिए, वीरता की ऐसी हुंकार होना चाहिए। दुष्टों का दलन करे, दुष्टों का दलन करे, शोणित में प्यासी रहे, दुष्टों का दलन करे, शोणित की प्यासी रहे, वीर शिवा जैसी कटार होना चाहिए, वीर शिवा जैसी कटार होना चाहिए।
वाह
कलियों की बहार नहीं, मधुकों की गुंजार नहीं, कलियों की बहार नहीं, मधुओं की गुंजार नहीं, मुझे काले नाग की फुंकार होना चाहिए, मुझे काले नाग की फुंकार होना चाहिए।
वाह वाह,
और अंतिम पंक्तियां मैं आपके सामने एक बार और कहूंगी।
बिल्कुल स्वागत है।
तितली के सजीले, तितली के सजीले पंख नहीं देना मुझे, तितली के सजीले पंख नहीं देना मुझे, मुझे उड़ने को आकाश नहीं चाहिए, मुझे उड़ने को आकाश नहीं चाहिए।
वाह
अपने पति से एक बार और प्रार्थना कर रही हूँ, कह रही हूँ कि तितली के सजीले पंख नहीं देना मुझे, मुझे उड़ने को आकाश नहीं चाहिए। माटी की मैं ललना हूँ, माटी की मैं ललना हूँ, माटी में ही मिलना है, माटी की मैं ललना हूँ, माटी में ही मिलना है, माटी के चरणों में मेरा भाल होना चाहिए, माटी के चरणों में मेरा भाल होना चाहिए।
वाह। आपका आपका शुभ नाम क्या है?
नमस्कार। मैं डॉक्टर अनुषी शर्मा दिल्ली से बोल रही हूँ, सी एफ स्कूल में मैं हिंदी की अध्यापिका हूँ।
वाह, मैं आपका बहुत आभारी हूँ। बहुत अच्छे शब्दों के साथ, पूरे भाव के साथ आपने गाया है।
<laughs> धन्यवाद सर।
डॉक्टर राखी, आपने सुना उनके गला रोंद आया था एक तरीके से, वो इमोशनल हो गई थी। आप क्या कहेगी?
मैं यही कहूँगी कि जैसा अभी इन्होंने डॉक्टर साहब ने बोला और जैसा सुरेश भाई ने भी बोला कि ये एक बहुत बड़ी बीमारी है और एक, मैं एक साइकोलॉजिस्ट भी हूँ, तो आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहती हूँ, the cause and diagnose of each and every problem is only I, me and myself.
हम्म। हम्म।
कोई भी समस्या का कारण भी अगर मैं हूँ तो उसका निदान भी मैं हूँ। सिर्फ डायबिटीज़ और कैंसर ऐसी बीमारियाँ हैं जो हमारे शरीर में बिना बताए और कब आ गई हमें पता नहीं चलता, लेकिन ये, ये शख्स उस एड्स की बीमारी की तरह है जो इनवाइटेड है, जो हम अपनी इच्छा से जिसको अडॉप्ट कर रहे हैं और पाल रहे हैं अपने अंदर, उस सपोले की तरह है जिसको हमने अपनी आस्ती में पाला हुआ है।
हम्म।
तो उसका लेकिन एक कारण है, उसका कारण ये है कि जब तक हम चाहेंगे तब तक इसे पालेंगे, सिर्फ देर है तो इसको एक बार बाहर निकाल देने की, अपने मन में एक बार अपने आप को जगाने की।
हम्म।
इस चीज़ को अगर हमारी महिलाएं, हमारा वर्ग एक तरफ जागता है तो वहीं एक दूसरा वर्ग उसको ये कहकर रोक देता है कि तुम क्या कर सकती हो।
बिल्कुल।
तो उसके लिए मैं कहना चाहूँगी अपनी सारी माता बहनाओं बहनों से कि अगर आज कुछ नहीं किया तो कल को आप अपने बच्चों के लिए ऐसे जानवरों को खुला छोड़ देंगे।
यस।
उस अलग-अलग ऐसे ही वर्ग को अपनी कुछ कविताओं, कुछ पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहूँगी। एक पीढ़ी जल रही है, जो पीढ़ी आक्रोश में है, एक पीढ़ी जल रही है, एक पीढ़ी बुझ रही है कि क्या क्या कर लोगे तुम।
हम्म।
एक पीढ़ी जल रही है, एक पीढ़ी बुझ रही है और एक पीढ़ी और है जो भविष्य के गर्भ में पल रही है।
हम्म।
एक पीढ़ी जल रही है, एक पीढ़ी बुझ रही है, एक पीढ़ी और है जो भविष्य के गर्भ में पल रही है। इन विसंगत पीढ़ियों को जो माताएं बहनें ये कहकर अपनी बेटियों को रोक देती हैं कि तुम क्या कर लोगी, इन विसंगत पीढ़ियों को तुम क्या भला संदेश दोगे, इन विसंगत पीढ़ियों को तुम क्या भला संदेश दोगे, कोई नया समाधान दोगे या फिर वही पुराने उपदेश दोगे।
हम्म।
झील मिलाती लौ, ये डरती हुई लड़कियां, दामिनी जैसी दम तोड़ती हुई लड़कियां, हमारी बेटियां, झिलमिलाती लौ सनातन लौ भला कब तक रहेगी।
हम्म।
यही वजह है कि आज लड़कियों का अस्तित्व विलुप्त होता जा रहा है।
हम्म।
झिलमिलाती लौ सनातन लौ भला कब तक रहेगी और ऐसे लोगों की गलतियों को ये पीढ़ी भला कब तक सहेगी।
वाह।
झिलमिलाती लौ, डरती कांपती सहमती लड़कियां, झिलमिलाती लौ सनातन लौ भला कब तक रहेगी और ऐसे लोगों की गलतियों को ये, ये लड़कियां भला कब तक सहेंगी। और झिलमिलाती लौ, ये दमनकारी लो, लोगों के अंदर का जो आक्रोश है, जिस दिन ये आक्रोश जाग गया उस दिन सिर्फ यही होगा कि ये झिलमिलाती लौ अगर किसी और दिशा में जल गई, ये झिल, क्योंकि ये मौन क्रांति का संक्रांति काल है, महात्मा बुद्ध की चुप्पी के टूटने का समय है, ये मौन क्रांति का संक्रांति काल है कि ये झिलमिलाती लौ, ये झिलमिलाती लौ किसी और दिशा में जो जल गई, फिर न कहना होली के दिन थे दिवाली कैसे मन गई, फिर न कहना होली के दिन थे दिवाली कैसे मन गई।
हम्म। हम्म। वाह, बहुत अच्छा।
तो आप लोगों से यही कहना चाहूँगी कि चिंगारी को उतना ही पालो कि वो अपने आशियाने में आग ना लगा दे।
हम्म।
ऐसी चीज़ों को आवश्यकता है। किसी कवि की दो लाइनों से अपनी बात को ख़त्म करना चाहूँगी कि सौ बार धड़कने से बेहतर है एक बार बेधड़क हो जाओ।
वाह।
शुक्रिया।
और इसलिए ये सवा सौ करोड़ जनता के लिए संदेश है कि सौ बार धड़कने से है कि एक बार बेधड़क हो जाओ। और बेधड़क होने का मौका इस समय आया है, क्योंकि <clears throat> मैं बहुत बार कहता हूं कि देश की सज्जन शक्ति बिंदास नहीं है, देश की दुर्जन शक्ति बिंदास है। देश के नायक बिंदास नहीं है, देश के खलनायक बिंदास है। शराब पीने वाला बिंदास बोलता है, लेकिन शराब ना पीने वाला सज्जन शांत बैठा है। इसलिए दुर्जन शक्तियों के पास बिंदास बोलने की जो ताकत है उसे उससे छीनना है और सज्जन शक्ति के पास वो लाना है। इसलिए इस कार्यक्रम का नाम मैंने बिंदास बोल रखा है, क्योंकि बिंदास सज्जन ने बोलना चाहिए, बिंदास उस शक्ति ने बोलना चाहिए जो परिवर्तन लाती है, बिंदास उसने बोलना चाहिए जिसको सृजन करना है, बिंदास उसने बोलना चाहिए जिसको ऐसे दुर्शक्ति का दमन करना है। इसलिए बिंदास सज्जन शक्ति के पास होना चाहिए। और इसलिए बिंदास के इस प्लेटफॉर्म पर हम देश के तमाम प्रतिभाशाली लोगों को लगातार लेकर आए हैं और लेकर आते रहेंगे। चौबीस दिन हुए हैं, आगे भी और दिन, कितने दिन ये लड़ाई चलेगी हमको पता नहीं, लेकिन इस लड़ाई में सम्मिलित होने वाले लोगों की संख्या बढ़ रही है। आज के हमारे कार्यक्रम का यश है कि एक माता भगिनी ने अपने घर पे बैठकर टेलीफोन के द्वारा उस पूरे भावना के साथ इस कार्यक्रम में सम्मिलित हुई। अपने उनका गला रोंद आया था, हमारा भी यहाँ पर सब लोगों का आया था। जिस भाव के साथ उन्होंने शब्द रखे, कुछ राज्यों के मुख्यमंत्री भले ही मुंह ना खोल रहे हो, बड़े बड़े हिंदुत्ववादी या राष्ट्रवादी नेता ना बोल रहे हो, लेकिन किसी घर की महिला अगर टेलीफोन उठा के अकबरुद्दीन owaisi को चैलेंज दे रही है तो ये कार्यक्रम यशस्वी हो रहा है, ऐसा मैं कहूंगा। आप चारों यहाँ पर आई, दर्शक भी हमारे साथ जुड़े, इसके लिए मैं आप सबका आभारी हूँ। इस कार्यक्रम को हम रोज लाइव में पेश करते हैं आठ से नौ बजे। इसका पुनः प्रसारण होता है रात को ग्यारह से बारह बजे, रात को एक से दो बजे, सवेरे नौ से दस बजे। कभी भी आप इसको देख सकते हैं हमारे YouTube पर सुदर्शन न्यूज़ के आईडी पर और हमारे Facebook पेज सुदर्शन न्यूज़ पर। चैनल को अगर आपका केबल ऑपरेटर नहीं दिखाता है तो ये चैनल देखना आपका अधिकार है, क्योंकि ये फ्री टू एयर चैनल है और इसके दिखाने के लिए आप मांग करें तो केबल वाले को ये देना अनिवार्य है। आप इसे W W dot Sudarshan news dot com पर भी देख सकते हैं। मैं फिर आह्वान करता हूं देश के उन प्रतिभाशाली लोगों को जो अपने अंदर के शक्ति को जगाए और उस प्रतिभा को इस देश को जगाने के लिए उपयोग में लाए। भले आपके पास कोई भी प्रतिभा हो जो हिंदुस्तान को जगाने और देशद्रोहियों को ललकारने के लिए अगर पर्याप्त है तो आप हमें संपर्क करिए, हम आपको मंच देंगे और इस मंच का उपयोग Bharat को, हिंदुस्तान को जगाने के लिए करेंगे। मैं दोबारा सबका आभार व्यक्त करता हूं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।